दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ASD amount यानी कि Additional Security Deposit के बारे में कि Additional Security Deposit क्या होता है, हमारे बिल में क्यों चार्ज किया जाता है, कब चार्ज किया जाता है और कितना चार्ज किया जाता है। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग इसी बारे में बात करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित, आप देख रहे हैं Zaroori Baatein। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, Additional Security Deposit के बारे में जानने से पहले हम लोग बात कर लेते हैं security deposit के बारे में कि security deposit क्या होता है। दोस्तों, पोस्टपेड बिजली कनेक्शन के केस में पहले हम लोग बिजली का इस्तेमाल करते हैं, आपको जो भी कनेक्शन मिला हुआ पहले आप बिजली इस्तेमाल करते हैं, पूरा एक महीना जब बिजली इस्तेमाल कर लेते हैं तब आपके घर मीटर रीडर आता है, आपका रीडिंग नोट करता है और उसका फिर एक महीने का बिल बना के देता है। ऐसे में क्या होता है कि आप जब पूरा एक महीना बिजली इस्तेमाल कर लिए उसके बाद से आपका बिल बना और उस बिल बनने के बाद आपको फिर से लगभग पंद्रह दिन का या सात दिन का अलग अलग केसेज में उसको जमा करने का आपको टाइम मिल जाता है। तो पंद्रह दिन आपको बिजली बिल जमा करने का टाइम मिल गया, उसके पहले आप तीस दिन लगभग बिजली इस्तेमाल कर लिए हैं। तो ऐसे में आप जो भी बिजली कंज्यूम कर रहे हैं उसको लगभग पैंतालीस दिन के बाद पे करते हैं। ऐसे में क्या होता है कि आप जो भी बिजली कंज्यूम कर रहे हैं उसको पैंतालीस दिन के बाद पे करते हैं, इसलिए आपसे आपके बिल में security deposit लिया जाता है, जो कि आपके बिल के लगभग पैंतालीस दिन का कंजम्पशन होता है। जो भी आपका पैंतालीस दिन का बिल होगा उसके हिसाब से, उसके अकॉर्डिंग आपको security deposit जमा करवाया जाता है। दोस्तों, जब आप कनेक्शन लेते हैं तो स्टार्टिंग में आपका कंजम्पशन क्या होगा, एक महीना का कंजम्पशन कितना होगा, डेढ़ महीने का कंजम्पशन क्या होगा, ये नहीं पता होता है। कोई भी नहीं बता सकता है कि अगले एक महीने में आपका कंजम्पशन क्या होना है। इसलिए स्टार्टिंग में एक इनिशियल security deposit आपसे आपके कैटेगरी और लोड के अकॉर्डिंग जमा कराया जाता है, जो कि एक फिक्स्ड अमाउंट होता है, जो कि पहले से तय किया होता है कि इस कैटेगरी में इतने लोड के लिए इतना security deposit जमा करवाया जाएगा। वो security deposit आपको कनेक्शन के टाइम में जमा कराया जाता है। जब आपका कनेक्शन हो जाता है तो एक साल बीतने के बाद से आपके एक साल का कंजम्पशन पैटर्न एनालाइज होता है, उसके अकॉर्डिंग आपका पैंतालीस दिन का जो भी बिल बन रहा है उसके अकॉर्डिंग आपको Additional Security Deposit आपसे बिल में चार्ज किया जाता है। जैसे मान लीजिए आपका कनेक्शन के टाइम में आपसे पाँच सौ रुपया security deposit जमा करवाया गया है, आप पाँच सौ रुपया कनेक्शन के टाइम में एज ए सिक्योरिटी जमा किए हैं, लेकिन अगर आपका मंथली बिल एक हज़ार रुपया का बनता है तो पैंतालीस दिन का बिल अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो पंद्रह सौ रुपया होगा। ऐसे में आपको पंद्रह सौ माइनस पाँच सौ रुपया आपका प्रीवियस security deposit घटा के एक हज़ार रुपया आपको एडिशनल सिक्योरिटी में चार्ज करके आपके बिल में आएगा, आपके बिल में जुड़ के आएगा। आपसे डिमांड किया जाएगा कि आप एक हज़ार रुपया और security deposit जमा करिए। दोस्तों, अब आप मान लीजिए कि एक साल बाद आपका security deposit रिवाइज हो गया, आपको Additional Security Deposit आपके बिल में ऐड होके आ गया। तो अब ऐसा नहीं कि एक साल बाद आपका फिर से security deposit रिवाइज नहीं होगा, फिर से एक साल बाद आपके बिल में ASD amount जोड़ के नहीं आएगा। दोस्तों, ये दोबारा से भी आपके बिल में चार्ज किया जा सकता है, क्योंकि हर साल आपका कंजम्पशन पैटर्न चेंज होते रहता है। तो अगर हर साल कंजम्पशन आपका बढ़ेगा तो कंजम्पशन के अकॉर्डिंग आपका मंथली बिल भी बढ़ जाएगा। तो अगले साल अगर आपका कंजम्पशन पैटर्न बढ़ जाता है तो उसके अकॉर्डिंग आपको फिर से security deposit आपका रिवाइज किया जाएगा और जो एक्स्ट्रा अमाउंट होगा वो अगले साल फिर से आपको बिल में ASD amount जोड़ के आ सकता है। दोस्तों ASD amount चेंज होने के दो कारण हो सकते हैं, या तो आपका कंजम्पशन पैटर्न बढ़ गया हो, जो भी आपका पहले कंजम्पशन रहा है उससे आपका कंजम्पशन अभी बढ़ गया है। दूसरा ये भी हो सकता है कि हर साल बिजली का रेट रिवाइज होते रहता है, हर साल बिजली का रेट जनरली बढ़ जाता है। तो ऐसे में क्या होता है कि जो भी आपका मंथली कंजम्पशन है, जैसे पहले आपका अगर एक हज़ार का बिल बन रहा है तो हो सकता है एक साल बाद जब रेट बढ़ जाए तो आपका बिजली का बिल ग्यारह सौ रुपये होने लगे। तो ऐसे में आपको मंथली कंजम्पशन भी, आपका मंथली बिल भी बढ़ जाएगा, इसलिए आपका security deposit का अमाउंट भी चेंज हो जाता है। उसके बाद से आपको जो भी फिर डिफरेंस अमाउंट होगा वो डिफरेंस अमाउंट आपके अगले बिल में एक साल बाद आपको फिर से Additional Security Deposit के रूप में आपसे डिमांड किया जाएगा, आपके बिल में जोड़ के आएगा। तो दोस्तों उम्मीद आप समझ गए होंगे ASD amount यानी Additional Security Deposit क्या होता है, आपके बिल में क्यों चार्ज किया जाता है और कब कब चार्ज किया जाता है। अगर आपके मन में फिर भी कोई सवाल या सुझाव तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और आपको ये वीडियो कैसा लगा उसके बारे में भी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। और आपने अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए इस तरह की नई नई वीडियो लेके आते रहता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।